अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। Welcome back to my channel Saima's Daily Cuisine। तो मज़ेदार सी आप रेसिपी देख रहे हैं, egg lababdar बनाया है मैंने। यकीन जानिए अंडे की तमाम रेसिपियों से सबसे ज़्यादा मज़ेदार रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Enrich with vitamin and minerals, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है, जायकेदार है, डिलीशियस है। जब भी आपको कोई स्पेशल नाश्ता बनाना हो, यकीन जानिए आप इसको एक बार बनाएं, आप इसको बार बार बनाएंगे। Lunch में बनाइए, डिनर में बनाइए, डेली रूटीन में बनाइए। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, जायकेदार है, मसालेदार है, चटखारेदार है। आप प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पराठों के साथ इसका इस्तेमाल कीजिए, यकीन जानिए कंप्लीट कम्बिनेशन है ये। आप इसको नाश्ते में बनाते हैं तो यकीन जानिए आप तमाम दिन एनर्जेटिक फ़ील करेंगे। बच्चों को नाश्ते में दीजिए, लंचेस में दीजिए, डिनर में दीजिए, ज़रूर बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। वन कप ऑयल में मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने पेस्ट बनाकर ऐड कर दिया। अगर आप चाहें तो चॉप करके ऐड सकते हैं। वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च ऐड किए, क्वार्टर टी स्पून हल्दी ऐड किए, वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया ऐड किया है, वन टीस्पून नमक ऐड करूँगी इसमें मैं। तकरीबन चार लाइट साइज़ के टमाटरों को मैंने इसका पेस्ट बना के ऐड कर दिया। आप चाहें तो चॉप करके ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे, हरा धनिया पुदीना कट करके ऐड किया है मैंने इसमें, और तीन से चार हरी मिर्च ऐड करूँगी, अच्छा सा मिक्स करूँगी। मसाला हमारा तकरीबन तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने तकरीबन आठ अदद के करीब अंडे ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं मसाले का और अंडों का रेशो। तमाम अंडे मैंने ऐड कर दिए हैं। इसके ऊपर मज़ीद हरा धनिया पुदीना ऐड करेंगे, हरी मिर्चें से इसको गार्निश करेंगे, इसको कवर कर देंगे। यकीन जानिए egg lababdar बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बना है, डिलीशियस बना है। आप एक बार बना के देखिएगा, इंशाअल्लाह आप बार बार बनाएंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। Don't forget to watch complete video. मेरे चैनल पर और भी अंडों की रेसिपीज़ मौजूद है, नाश्ता रेसिपीज़ मौजूद है, आप प्लीज़ उनको भी ट्राई कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर किसी भी स्टेज पर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Egg lababdar को मैं डिश आउट कर रही हूँ। ये देखिए कितना खुश रंग है, खुश जायका है, मज़ेदार है, जायकेदार है। ये देखिए, आप भी प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बनाइएगा। पराठों के साथ सर्व कीजिए, नान चपाती के साथ सर्व कीजिए, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़ होने के बाद bye bye, take care, see you next video, till then अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। Welcome back to my channel Saima's Daily Cuisine. अगर आपको कुछ भी समझ ना आए तो आप जल्दी से ये बनाइए, बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनेगी, क्विक बनेगी, डिलीशियस बनेगी। andachingari बनाई है मैंने, स्ट्रीट फूड रेसिपी है, इंडियन रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। Breakfast में बनाइए, Lunch में बनाइए, डिनर में बनाइए, ज़रूर बनाइए। खुश रंग खुश जायका andachingari बनाई है मैंने। अगर आपको पसंद है तो रेसिपीज़ फुल वॉच कीजिएगा। तीन अदद अंडे लिए, उनको बॉयल कर लिया है मैंने। अब इसके एक अंडे के चार पीसेस करूँगी मैं।
तकरीबन बारह अदद पीसेस हो जाएंगे और तीन अदद मैंने अलग से अंडे लिए हैं, उसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है, थोड़ी सी पिसी काली मिर्च ऐड की है, क्वार्टर टी स्पून नमक ऐड किया है, क्वार्टर टी स्पून अच्छा सा मिक्स करेंगे। अब ये एक अलग से बाउल लेंगे, उसमें वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च, क्वार्टर टी स्पून हल्दी लिए, वन टीस्पून नमक लिया है, वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया लिया है मैंने, क्वार्टर टी स्पून पिसा गरम मसाला लिया है, क्वार्टर टी स्पून पिसी काली मिर्च लिए, थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अच्छा सा मिक्स करेंगे मसालों को। अब दूसरी तरफ मैंने थोड़ा सा घी लिया है, आप ऑयल चाहें तो ऑयल ले लीजिए। दो जो तीन अदद अंडे हैं उनको जो मैंने फेंटा है उसको मैंने अच्छा सा फ्राई कर लिया। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे, थोड़ा सा कुक करेंगे, इसको निकाल लेंगे। हाफ कप ऑयल लिया है, उसमें मैंने एक लाल साइज़ के प्याज को पेस्ट करके ऐड कर दिया है। थोड़ा सा क्वार्टर टी स्पून ज़ीरा ऐड किया है मैंने, वन टेबल स्पून लहसुन अदरक पेस्ट ऐड किया। अच्छा सा मिक्स करेंगे। दो लाल साइज़ के टमाटरों को मैंने पेस्ट बना लिया है, वो भी ऐड कर दिया मैंने इसमें। अच्छा सा मिक्स करते जाएंगे। तमाम स्पाइसेस जो मैंने मिक्स किए थे पानी में वो भी मैंने स्टेज पे ऐड कर दिए हैं। ये देखें हमारा मसाला ग्रेवी तैयार हो रहा है। एक लाल साइज़ का बॉयल मैंने मटर लिया है, वो इसमें ऐड कर दिए हैं मैंने। और जो अंडों को मैंने ऑमलेट किया था वो भी ऐड कर दिया। अब जो अंडे हमने बॉयल किए थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा सा मिक्स करते जाएंगे, दम पे रख देंगे। पिसा गरम मसाला ऐड किया है, तीन से चार हरी मिर्ची ऐड किए, हरा धनिया ऐड किए, पाँच मिनट कवर कर दिया। ये देखें मज़ेदार खुशबूदार जायकेदार andachingari तैयार हो गई है। आइए इसको डिश आउट करते हैं। पराठे नान चपाती के साथ सर्व कीजिए। ज़रूर बनाइए, फीडबैक दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़ होने के बाद bye, take care, see you next video. Till then अल्लाह हाफिज़।
अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। Welcome back to my channel Saima's Daily Cuisine। तो मज़ेदार सी आप रेसिपी देख रहे हैं, Breakfast रेसिपी तैयार की, मज़ेदार है, जायकेदार है, डिलीशियस है। होटलों में बनने वाली रेसिपी है, ढाबा स्टाइल रेसिपी है। जब भी आपका कुछ स्पेशल खाने का दिल चाहे ना नाश्ते में, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही क्विक अंदाज में बना रही हूँ। पराठे के साथ तो इसका मज़ा दोबाला हो जाता है, बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्रेडिशनल रेसिपी है, हर घर में बनने वाली रेसिपी है। आप मेरे तरीके से बनाइए, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हाफ के जी आलू को मैंने कट कर लिया, दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने चॉप कर लिया, तीन लाल साइज़ के टमाटर को मैंने कट कर लिया, पाँच से छः हरी मिर्चें हैं छोटी वाली, आप चाहे तो बड़ी भी ऐड कर सकते हैं। आधी गड्डी हरा धनिया है, आधी गड्डी पुदीना है। तमाम चीज़ों को अच्छे से कट कर लीजिए। उसके बाद आप ये तमाम चीज़ें वन बाय वन यानी किसी भी पैन में डाल दीजिए। कढ़ाई ली एक मैंने, उसको मैंने चूल्हे पर नहीं रखा। सबसे पहले आलू डाले, टमाटर, प्याज, हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना, ये तमाम अज्जा मैंने इसमें डाल दिए, ट्रांसफ़र कर दिए तमाम चीज़ें। अब हम सिर्फ तीन मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च ऐड किए, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च ऐड किए, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे इसमें हम। उसके बाद इन तमाम अज्जा को अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद तकरीबन हाफ कप के करीब इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। तमाम अज्जा को अच्छा सा मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें तकरीबन मैं आधा गिलास के करीब इसमें मैं पानी ऐड करूँगी ताकि हमारी सब्जियाँ और जल्दी से गल जाएँ। अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब इन तमाम अज्जा को मैंने मिक्स कर दिया, पानी में ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसको चूल्हे पर रख दूँगी। अभी मैंने चूल्हे पर नहीं रखा था और उसको मैं कवर कर दूँगी। जब आलू गल जाए तो इसमें तकरीबन मैंने तीन अंडों को फेंट कर इसमें ऐड कर दिया। आप चाहें तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें अंडे ऐड कर सकते हैं। अच्छा सा मिक्स करेंगे। तकरीबन पाँच मिनट में ये हमारी मज़ीद जो हमारी रेसिपी रह गई है, तकरीबन पाँच मिनट में ये रेसिपी तैयार हो जाएगी। हरा धनिया, हरी मिर्च इसको हम गार्निश करेंगे। पिसा गरम मसाला ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। अच्छा सा मिक्स करेंगे, दम पे रख देंगे। मज़ेदार जायकेदार डिलीशियस Breakfast रेसिपी तैयार हो गई है, जो कि आलूओं से और अंडों से तैयार की है हमने। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनी है, क्विक बनी है, डिलीशियस बनी है। इसको आप पराठों के साथ सर्व कीजिए, नान के साथ सर्व कीजिए, चपाती के साथ सर्व कीजिए, ब्रेड के साथ सर्व कीजिए। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इंशाअल्लाह। जब भी आपका कुछ स्पेशल खाने का दिल चाहे इसको बनाइए। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है, क्विक बनती है। सिर्फ पंद्रह मिनट में ये मज़ेदार सी रेसिपी तैयार हो गई है। कंप्लीट मील है, कंप्लीट न्यूट्रिशनल वैल्यू। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों के लिए बनाइए। मेरे चैनल पर और भी Breakfast रेसिपीज़ मौजूद है, आप प्लीज़ उनको भी ट्राई कीजिए। Egg recipes मौजूद है, आप उनको भी ट्राई कीजिए। आप पोटैटो रेसिपीज़ मौजूद है, उनको भी ट्राई कीजिए। Don't forget to watch complete video. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़ होने के बाद bye bye, take care, see you next video. Till then अल्लाह हाफिज़।
अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं। Welcome back to my channel. आज मैंने बनाया है अंडा घोटाला। बहुत ज़्यादा आसान बनी है, मज़ेदार बनी है, क्विक बनी है। अगर आपको पसंद है तो प्लीज़ रेसिपी फुल वॉच कीजिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। वन कप ऑयल लिया है मैंने, उसमें मैंने तीन से चार अदद प्याज चॉप करके ऐड करी हैं। उसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। प्याज को हम फ्राई करते रहेंगे। तकरीबन जब ये हमारी प्याज सॉफ्ट हो जाएगी तो उसमें हम स्पाइसेस ऐड करेंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार ट्रेडिशनल रेसिपी बनाने जा रही हूँ मैं। वन टीस्पून पिसी लाल मिर्च ऐड किए, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च ऐड किए। इन तमाम स्पाइसेस और वन टीस्पून नमक ऐड किया है। इन तमाम स्पाइसेस को हम मिक्स करते जाएंगे। तीन से चार अदद मैंने टमाटर ऐड किए हैं लार्ज साइज़ के कट करके। आपके पास ज़्यादा टमाटर है तो आप ज़्यादा ऐड कर दीजिएगा। जितने ज़्यादा टमाटर डलते हैं बहुत ज़्यादा मज़ेदार घोटाला रेसिपी तैयार होती है। टमाटर और प्याज को हम अच्छा सा मिक्स करते जाएंगे। जब हमारी टमाटर और प्याज आपस में एडजस्ट हो जाए, मसाला भुनने लगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए तो उसको अच्छा सा कुचल लें, थोड़ा चम्मच से प्रेस करें ताकि ये कि अच्छा सा थोड़ा घुट जाएगा ये। उसके बाद हम इसमें मज़ीद अज्जा ऐड करेंगे। एक अच्छा सा ग्रेवी हमारी बन रही है प्याज, टमाटर और मसालों से। मैंने तकरीबन आधा किलो आलू लिए हैं, उसको अच्छा सा वॉश कर लीजिएगा, स्मॉल साइज़ में कट करके ऐड कर दीजिएगा। अच्छा सा मिक्स करते जाएंगे। जब हमारे आलू तकरीबन सॉफ्ट हो जाएंगे, गल जाएंगे, हाफ डन हो जाएंगे, तो उसमें मैंने छः अदद के करीब अंडे मैंने अच्छे से फेंट के इसमें ऐड किए। हाफ़ गड्डी में पुदीना ऐड करूँगी। पुदीने से इसके जायके में मज़ेदार सा जायका डेवलप हो जाता है। तीन से चार अदद हरी मिर्चें ऐड करूँगी, हरा धनिया ऐड करूँगी, उसको भी मैं कवर कर दूँगी ताकि अंडे और आलू और टमाटर का जो तमाम मिक्सचर आपस में एडजस्ट हो जाए, अच्छा सा टेस्ट डेवलप हो जाए। हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें इस टेस्ट को दोबारा कर देते हैं। क्विक बन जाती है, आप भी प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए तकरीबन ये पकना शुरू हो गया है। तकरीबन पाँच से दस मिनट में हमारा घोटाला तकरीबन तैयार हो जाएगा। Sehri special recipe, breakfast recipe, Sunday special recipe, chapati, naan और पराठों के साथ सर्व कीजिए, ज़रूर बनाइएगा। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है, क्विक बनती है। तकरीबन पाँच मिनट में हमारा घोटाला तकरीबन तैयार हो जाएगा। आप भी प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा। ये देखें हमारा घोटाला तकरीबन तैयार होने वाला है। इसको अच्छा सा मिक्स करते जाएंगे और कवर करते जाएंगे। ये लीजिए हमारा घोटाला तकरीबन तैयार हो गया है। बहुत ज़्यादा मज़ेदार बना है, क्विक बना है, डिलीशियस बना है। Complete nutritional value, enrich with vitamin and minerals and protein. Please ज़रूर बनाइएगा। नान, चपाती, पराठों के साथ सर्व कीजिए। Dinner recipe, lunch special recipe, Sehri special recipe, Ramzan special recipe please ज़रूर बनाइएगा। Don't forget to watch my complete video, share, like, share and comments. Please subscribe my channel, like, share and comments. अल्लाह हाफिज़ होने के बाद bye bye, take care, see you next video. Till then अल्लाह हाफिज़।